नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Special GuruG यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, ऐसे जितने भी कैंडिडेट जो BEd special education course distance mode से करना चाहते हैं, 2024 में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो Uttarakhand Open University ने यहाँ पर B.Ed Special Education के लिए और इसके साथ साथ बीएड जनरल के भी DISTANCE MODE के एडमिशन शुरू कर दिए हैं। सेशन है यहाँ पर 2024-25। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि Uttarakhand Open University से आप B.Ed Special Education कैसे कर सकते हैं, क्या इसकी एलिजिबिलिटी रहेगी और रिजर्वेशन का फ़ायदा किसको मिलेगा, कितनी इसकी फ़ीस रहती है, कितने साल की स्पेशल बीएड रहेगी DISTANCE MODE से, यहाँ पर एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस क्या रहेगा और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप किस तरीके से भर सकते हैं, इसका भी पूरा प्रोसेस बताएंगे और अंत में आपकी एडमिशन की काउंसलिंग किस तरीके से होगी, पूरा प्रोसेस यहाँ पर मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पर इंटरेस्टेड हैं इस यूनिवर्सिटी से B.Ed special DISTANCE MODE से करने के लिए, वो ये वीडियो देख सकते हैं, पूरी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और उसके बाद भी अगर आपके कोई डाउट रह जाते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, जो भी आपके डाउट होंगे हम कमेंट बॉक्स में उसका आंसर दे देंगे। तो ये है दोस्तों यहाँ पर B.Ed Special Education का प्रोस्पेक्टस Uttarakhand Open University का 2024-25 का। कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी हैं जो इस प्रोस्पेक्टस से आपको मिल जाएंगी, वो आपको देते हैं यहाँ पर। सबसे पहले तो ये यूनिवर्सिटी RCI रिकॉग्नाइज है, यहाँ पर आपको दिखा देते हैं RCI की वेबसाइट पर। ये RCI की ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पर DISTANCE MODE की जो रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी है उनकी लिस्ट यहाँ पर मैंने ओपन कर रखी है। इसमें अगर आप चौथे सीरियल नंबर की तरफ देखें तो Uttarakhand Open University का नाम है और इस यूनिवर्सिटी को चार कोर्सेज चलाने के लिए मान्यता मिली हुई है, जिसमें आप देख सकते हैं B.Ed special H I, V I, I D और एल डी। और यहाँ पर जो इनको मान्यता मिली हुई है 2025 तक के लिए मिली हुई है। इसके आगे की मान्यता हो सकता है मिल गई हो या फिर RCI ने यहाँ पर अपडेट ना किया हो, तो इसकी जानकारी आप यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट करके ले सकते हैं। यहाँ पर यूनिवर्सिटी के सभी प्रकार के ईमेल भी दे रखे हैं। 2025 तक के लिए यहाँ पर RCI की वेबसाइट पर शो हो रहा है जिस दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। बाकी जानकारी आपको यहाँ पर जो ईमेल दे रखे हैं रिकॉग्निशन के बारे में, वो यहाँ पर से आप पता कर सकते हैं। बात करते हैं आगे प्रोस्पेक्टस में B.Ed Special Education के बारे में। यहाँ पर जो कोर्स है ये B.Ed स्पेशल का DISTANCE MODE से 80 क्रेडिट का ये पूरा कोर्स रहने वाला है आपका, और ढाई साल की ये बीएड रहेगी मिनिमम, यानी दो साल छः महीने की ये बीएड आपको DISTANCE MODE से स्पेशल एजुकेशन में होती है और मैक्सिमम आपको पाँच साल मिलेंगे इस बीएड को पूरा करने के लिए। टोटल सीटों सीटों की अगर बात करें Uttarakhand Open University में 500 सीटें यहाँ पर हैं B.Ed Special Education की, जो यहाँ पर रखी गई हैं एडमिशन के लिए। तो मिनिमम आपको ढाई साल मिलेंगे, यानी कम से कम ढाई साल का कोर्स है ये, और मैक्सिमम आपको पाँच साल मिलेंगे इसको पूरा करने के लिए। ढाई साल के अंदर आपको पाँच सेमेस्टर यहाँ पर मिलेंगे जिनमें आपको एग्जाम देने पड़ेंगे। और प्रत्येक सेमेस्टर में दोस्तों यहाँ पर कुछ काउंसलिंग क्लासेस या फिर आपकी वर्कशॉप हो सकती है जिसमें आपको वहाँ पर अपनी अटेंडेंस देना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगर आप उत्तराखंड के मूल निवासी नहीं हैं या बाहर के हैं तो आपको यहाँ पर यूनिवर्सिटी में जा कर के जो भी आपका स्टडी सेंटर होगा वहाँ पर आपको काउंसलिंग क्लास या फिर प्रैक्टिकल के लिए हर सेमेस्टर में यहाँ पर जाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर ट्रेनिंग और प्रोजेक्ट हर सेमेस्टर में है। जैसे कि आप देख सकते हैं ई वन जो यहाँ पर है पचास प्रोजेक्ट ट्रेनिंग, तो यहाँ पर लिखा हुआ है हर सेमेस्टर में आपकी यहाँ पर प्रोजेक्ट और ट्रेनिंग रखी गई है। सेमेस्टर फोर में भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो जितने भी सेमेस्टर हैं सभी में जो भी आपकी अटेंडेंस होनी ज़रूरी है, फिजिकली अटेंडेंस, वो वहाँ पर जाकर के आपको पूरी करनी होगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है एडमिशन लेने से पहले। अब बात करते हैं कि स्पेशल एजुकेशन में बीएड कराते हैं तो कौन-कौन से डिसेबिलिटी में यहाँ पर बीएड कराया जाता है। यहाँ पर intellectual developmental disability, learning disability, hearing impairment और विजुअल इंपेयरमेंट, चार तरह की डिसेबिलिटी में ये यूनिवर्सिटी बीएड स्पेशल एजुकेशन करा रही है और उसी के लिए यहाँ पर एडमिशन फॉर्म निकाले गए हैं। बात करते हैं एलिजिबिलिटी की, कौन व्यक्ति इसमें एडमिशन ले सकता है। एडमिशन के लिए आपके पास ग्रेजुएशन या फिर मास्टर डिग्री होनी चाहिए, मिनिमम पचास परसेंट नंबर आपके उसमें होने चाहिए, या तो ग्रेजुएशन हो या फिर मास्टर डिग्री होनी चाहिए। अच्छा, ग्रेजुएशन के भी यहाँ पर कुछ सब्जेक्ट इन्होंने रखे हैं, अगर आप आपके पास वो सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन है तो ही आप यहाँ पर एलिजिबल माने जाएंगे। आगे बताने वाला हूँ कौन से सब्जेक्ट यहाँ पर मांगे गए हैं। इसके अलावा अगर आप S C, S T, O B C या पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं तो यहाँ पर मिनिमम पैंतालीस परसेंट नंबर आपके ग्रेजुएशन या फिर मास्टर डिग्री में एम ए में होने चाहिए, तो आप यहाँ पर एलिजिबल होंगे। अगर रिजर्वेशन की मैं बात करूँ S C, S T, O B C या फिर पर्सन विद डिसेबिलिटी, तो अगर आप उत्तराखंड के मूल निवासी हैं और वहीं का आपका S C, S T, O B C या पी डब्ल्यू डी सर्टिफिकेट है तो, तो आपको रिजर्वेशन मिलेगा। अगर आप उत्तराखंड के अलावा भारत के किसी भी राज्य के निवासी हैं, मान लीजिए आप दिल्ली के निवासी हैं और यहाँ एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर आप दिल्ली में एस सी कैटेगरी के हैं तो यहाँ पर आप Uttarakhand Open University में जब आप एडमिशन लेंगे तो आपको एस सी कैटेगरी का लाभ नहीं मिलेगा, आपको जनरल कैटेगरी में यहाँ पर रखा जाएगा। केवल उत्तराखंड के मूल निवासी को ही यहाँ पर जो रिजर्वेशन है उसका लाभ मिलेगा। तो ये बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, इसमें आगे दिखा दूंगा कहाँ पर ये बातें लिखी हैं। एक तो एलिजिबिलिटी ये हो गई ग्रेजुएशन वाली। इसके अलावा अगर आप इनमें से कोई भी शर्त पूरी करते हैं तो भी एलिजिबल माने जाएंगे। अगर आपका बच्चा दिव्यांग है और आप बीएड करना चाहते हैं स्पेशल से तो आप एलिजिबल हैं। अगर आप स्वयं दिव्यांग हैं तो भी एलिजिबल हैं। इसके अलावा अगर आपने RCI से रिकॉग्नाइज कोई भी पहले कोर्स कर रखा है और आपके पास उसका डिग्री डिप्लोमा है तो भी आप एलिजिबल माने जाएंगे, ऐसा यहाँ पर लिखा है। अब बात करते हैं सब्जेक्ट की जो मैंने आपको बताए। यहाँ पर लिखा है बीएड स्पेशल एजुकेशन कार्यक्रम में प्रवेश के लिए वही अभ्यर्थी एलिजिबल होंगे जो या तो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से अंगीकृत दो विषयों के साथ स्नातक यानी ग्रेजुएशन परीक्षा उत्तीर्ण किए हों, या फिर अंगांकित विषयों में से एक विषय स्नातक पर और एक विषय इंटर पर, यानी ट्वेल्थ क्लास में आपके पास एक विषय हो। कौन कौन से सब्जेक्ट हैं? इनमें से कोई से दो सब्जेक्ट आपके पास या तो ग्रेजुएशन में होने चाहिए, या फिर अगर ग्रेजुएशन में दो नहीं है, एक है, तो दूसरा सब्जेक्ट आपके पास ट्वेल्थ में, ट्वेल्थ कक्षा जब आपने पास करी थी उसमें होना चाहिए। सब्जेक्ट कौन कौन से हैं यहाँ पर? हिंदी, इंग्लिश, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, जंतु विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, मैथ्स और गृह विज्ञान, इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र और वाणिज्य। इनमें से कोई भी दो सब्जेक्ट आपके पास ग्रेजुएशन में होने चाहिए। अगर ग्रेजुएशन में दोनों नहीं है, कोई एक है, तो एक सब्जेक्ट अगर आपके पास ट्वेल्थ क्लास में था तो भी यहाँ पर कॉम्बिनेशन बन जाएगा, दो सब्जेक्ट था तो, तो आप एलिजिबल माने जाएंगे। अब बात करते हैं जो यहाँ पर एबीसी शर्तें रखी गई थी, दिव्यांग बच्चे के माता पिता या फिर स्वयं दिव्यांग या फिर RCI रिकॉग्नाइज कोर्स, तो वो शर्तें अगर आप पूरी करेंगे तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा। यहाँ लिखा है कि एक ही दशा में अभ्यर्थी के लिए आवश्यक है कि उन्हें प्रवेश के काउंसलिंग के समय उत्तराखंड के किसी जिले अधिकारी द्वारा निर्गत उनके बच्चे का 40% या उससे अधिक का दिव्यांग प्रमाण पत्र दिखाना पड़ेगा। यानी अगर आप दिव्यांग है तो दिव्यांग भी यहाँ पर उत्तराखंड का निवासी होगा या उत्तराखंड के जिला अधिकारी या चिकित्सीय अधिकारी द्वारा सर्टिफिकेट बना होगा आपके बच्चे का, तो ही उसे मानेंगे, बाहर के राज्य को यहाँ पर नहीं मानेंगे, ऐसा यहाँ पर लिखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तराखंड के किसी जिले, यानी उत्तराखंड का ही वो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट उत्तराखंड गवर्नमेंट द्वारा जारी होना चाहिए। दूसरा, अगर आप स्वयं दिव्यांग हैं और बीएड करने वाले हैं तो भी आपका डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट उत्तराखंड जिले के मुख्य चिकित्सा अधिकारी द्वारा निर्गत होना चाहिए। अब बात करते हैं RCI वाले कोर्स की। RCI वाले कोर्स आपने कहीं से भी किया हो वो यहाँ पर वैलिड माना जाएगा। यहाँ पर ऐसा लिखा है, देख सकते हैं आप, यहाँ पर उत्तराखंड से किया हो ऐसा कोई जिक्र यहाँ पर नहीं किया गया। आगे बढ़ते हैं, एलिजिबिलिटी आपकी जो है 1 जुलाई 2024 को पूरी होनी चाहिए, यानी 1 जुलाई 2024 को कट ऑफ डेट है। 1 जुलाई 2024 तक आपके सभी एलिजिबिलिटी जो भी आपकी डिग्री है, मास्टर डिग्री या ग्रेजुएशन, वो आपकी पूरी हो जानी चाहिए। उसके बाद की है तो नहीं मानी जाएगी। हालांकि यहाँ पर लिखा है कि जो फाइनल ईयर में बच्चे बैठ रहे हैं, चाहे वो एमए में हैं चाहे वो ग्रेजुएशन कर रहे हैं, अंतिम वर्ष में जो पढ़ रहे हैं अभ्यर्थी प्रवेश परीक्षा का फॉर्म भर सकते हैं, यानी आप यहाँ पर जो एंट्रेंस टेस्ट है उसका फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन प्रवेश के समय अभ्यर्थी द्वारा निर्धारित योग्यता पूर्ण करनी जरूरी है। यानी जब आप काउंसलिंग के लिए जाएंगे, जो कि सितंबर में यहाँ पर लिखी है, संभावित है सितंबर में काउंसलिंग हो सकती है, तो काउंसलिंग से पहले पहले आपका वो रिजल्ट आपके पास होना चाहिए, मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। अगर उस समय तक आपका रिजल्ट नहीं आया, चाहे एमए का चाहे ग्रेजुएशन का, तो आपको यहाँ पर डिस्क्वालीफाई माना जाएगा। अब बात करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि केवल उत्तराखंड के मूल निवासी ही यहाँ पर आरक्षण का लाभ ले पाएंगे, वो लाइन कहाँ लिखी है, तो यहाँ पर लिखा है पॉइंट नंबर 3 आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। उत्तराखंड के अन्य पिछड़े वर्ग यानी ओबीसी, एससी, एसटी अभ्यर्थियों को ही उत्तराखंड शासन के अनुसार आरक्षण प्राप्त होगा। यानी उत्तराखंड के जो मूल निवासी हैं एससी, एसटी और ओबीसी, केवल उन्हीं को रिजर्वेशन मिलेगा। अन्य प्रदेशों के ओबीसी, एससी, एसटी को ओपन कैटेगरी के अंतर्गत एडमिशन मिलेगा। यानी जो उत्तराखंड के बाहर के दिल्ली, राजस्थान, हरियाणा या फिर भारत के किसी भी और राज्य के निवासी हैं और एस सी, एस टी या फिर ओबीसी हैं, उनको यहाँ पर जनरल माना जाएगा। तो ये बात आपको अच्छे से ध्यान में रखनी पड़ेगी। अब बात करते हैं कि सीटें कितनी यहाँ पर रिजर्व की गई हैं अलग अलग लोगों के लिए। विश्वविद्यालय की चालीसवीं कार्य परिषद के अंतर्गत बीएड स्पेशल एजुकेशन में सामान्य वर्ग यानी जनरल की सीटों के लिए जो बाहर के राज्य वाले लोग होंगे उनके लिए कुल सीटों में से 20 परसेंट सीटें केवल बाहर के राज्यों के लिए रखी गई है। मान लीजिए यहाँ पर 100 सीटें जनरल की रखी गई है तो 100 में से केवल 20 सीटें ऐसी रहेंगी जिनमें बाहर के राज्य वाले एडमिशन ले पाएंगे और 80 सीटें उत्तराखंड के मूल निवासी जो जनरल हैं उनके लिए यहाँ पर रखी गई है। सामान्य वर्ग की 80 परसेंट सीटों में उत्तराखंड के मूल निवासियों को ही आरक्षण मिलेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर 100 सीटें हैं तो 20 सीटें बाहर वालों के लिए है और 80 सीटें यहाँ पर उत्तराखंड के मूल निवासियों के लिए रखी गई है। हालांकि यहाँ पर एक और लाइन लिखी है कि अगर 80 परसेंट सीटें उत्तराखंड के मूल निवासियों से नहीं भरी जाती है जो जनरल कैटेगरी के होंगे, तो बाहर के जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट यहाँ पर लिस्ट में रहेंगे उनको आगे मौका मिल जाएगा। आपका जो एडमिशन है वो आपका एंट्रेंस टेस्ट में जो भी आपके मेरिट लगेगी, जो आपके मार्क्स आएंगे उसी के आधार पर आपका एडमिशन यहाँ पर लिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद आपको उसका प्रिंट और जो आप फीस जमा करेंगे उसकी प्रति यहाँ पर विश्वविद्यालय को प्रेषित करनी है। स्पीड पोस्ट के माध्यम से आपको वहाँ पर भेजना है। यहाँ पर लिखा है अनिवार्य रूप से। इसके साथ किसी भी तरह का संलग्नक या अंक पत्र या मार्कशीट आपको प्रति नहीं लगानी, यानी केवल भरा हुआ ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, उसके साथ जो आपने पेमेंट करी थी उसकी स्लिप वो लगा करके यूनिवर्सिटी के एड्रेस पर भेज देना है, ऐसा यहाँ पर लिखा है। बात करते हैं जब आपकी काउंसलिंग होगी तो उससे उस समय आपसे काउंसलिंग की फीस कितनी ली जाएगी। जो जनरल और ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट रहेंगे उनके लिए पाँच सौ रुपये पैसे पाँच सौ रुपये लिए जाएंगे काउंसलिंग की फीस। इसके अलावा जो उत्तराखंड राज्य के एससी और एसटी रहेंगे उनके लिए सौ रुपये फीस यहाँ पर काउंसलिंग की रखी गई है और ये वापस नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं। एडमिट कार्ड आपके एंट्रेंस एग्जाम से दस दिन पहले यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर आ जाएंगे, वहां से आप डाउनलोड कर पाएंगे। बात करते हैं एंट्रेंस टेस्ट का जो हम फॉर्म भरने वाले हैं इसकी फीस कितनी रखी गई है। यहाँ पर लिखा है जो जनरल और ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनके लिए पंद्रह सौ रुपये फीस रखी गई है और एससी और एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं, एससी और एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए एक हज़ार रुपये फीस यहाँ पर रखी गई है। आठ जुलाई से फॉर्म शुरू हो गए हैं और इसको भरने की लास्ट डेट यहाँ पर नहीं लिखी है, जब हम फॉर्म भरेंगे वहाँ पर आपको नज़र आ जाएगी, आगे मैं बता दूंगा। इसके बाद लिखा है कि प्रवेश परीक्षा का परिणाम और उसकी काउंसलिंग कब होगी। तो यहाँ पर सितंबर महीने, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि सितंबर 2024 में इसकी आपका रिजल्ट आ जाएगा और आपकी काउंसलिंग वहाँ पर हो जाएगी, लेकिन ये पक्का नहीं है, संभावित लिखा है, इस डेट में कुछ चेंजेस हो सकते हैं। अब बात करते हैं कि आपकी परीक्षा जो होगी किन किन शहरों में होगी। तो यहाँ पर तो कई सारे सेंटर लिखे हैं, लेकिन एंट्रेंस टेस्ट का फॉर्म भरते समय केवल दो ही सेंटर आपको नजर आएंगे। अभी एंट्रेंस टेस्ट का फॉर्म भर के दिखाएंगे तो आपको पता लग जाएगा कि आपका एंट्रेंस एग्जाम का सेंटर किन किन शहरों में पड़ लगेगा।
अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस क्या रहेगा, क्या-क्या क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे एंट्रेंस एग्जाम में। तो दोस्तों एंट्रेंस एग्जाम जो आपका रहेगा तीन घंटे का ये पेपर रहेगा और किसी भी तरीके की नेगेटिव मार्किंग इस पेपर में आपकी नहीं होने वाली है। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको बताने वाला हूँ। तीन घंटे के पेपर में आपसे एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तीन घंटे का पेपर यहाँ पर दो खंडों में बटा रहेगा, पार्ट वन और पार्ट टू, जैसा कि यहाँ पर लिखा है। पार्ट वन में आपसे पचास परसेंट जो यहाँ पर वेटेज रहेगा उसमें जनरल मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चन होंगे और आधे क्वेश्चन यहाँ पर आपके जनरल अवेयरनेस के पूछे जाएंगे। तो ये है पार्ट वन पेपर का। अब पार्ट टू में यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे साइकोलॉजी और डिसेबिलिटी से रिलेटेड। इसका जो अधिभार रहेगा, परसेंटेज रहेगा, चालीस परसेंट क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछे जाएंगे जो साइकोलॉजी से रिलेटेड होंगे, डिसेबिलिटी से रिलेटेड होंगे और टीचिंग मेथडोलॉजी से रिलेटेड होंगे। तो चालीस परसेंट क्वेश्चन तो पार्ट बी में ये वाले होंगे। इसके अलावा आपको वहाँ पर टोटल पाँच टीचिंग सब्जेक्ट मिलेंगे, जिनमें से कोई से भी दो टीचिंग सब्जेक्ट आपको उठा करके वहाँ पर सिलेक्ट करने हैं और उसके क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। कोई से भी दो आप कर सकते हैं। कौन कौन से सब्जेक्ट आपको मिलेंगे? आपको मिलेगा हिंदी, मैथ, साइंस, इंग्लिश और सामाजिक विज्ञान। इन सभी के जो क्वेश्चन रहेंगे तीस तीस परसेंट, यानी हिंदी के तीस, यहाँ पर परसेंट लिखा है, क्वेश्चन यहाँ पर कितने पूछे जाएंगे वो अभी बताने वाला हूँ। यहाँ पर लिखा है पचास पचास क्वेश्चन, यानी पहले खंड में पचास क्वेश्चन तो यहाँ पर पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन बनते हैं। और अगर दूसरे खंड की बात करें, अगर इसमें भी पचास क्वेश्चन पूछे गए तो पचास को अगर परसेंटेज में बांटें तो यहाँ पर डिसेबिलिटी वाले आपके बीस क्वेश्चन बनते हैं और पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन आपके यहाँ पर सब्जेक्ट के बनते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर बोला गया है कि जो पेपर आपका रहेगा तीन घंटे का रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पर एक क्वेश्चन यहाँ पर डाउट में आता है कि तीन घंटे के पेपर में कभी भी सौ क्वेश्चन आपसे नहीं पूछे जाते हैं। तो हो सकता है सौ क्वेश्चन हो, लेकिन मान के ये चलते हैं कि आपसे यहाँ पर पचास पचास क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन पार्ट वन में होंगे और सौ क्वेश्चन पार्ट बी में हो सकते हैं। अगर पार्ट बी में सौ क्वेश्चन रहते हैं तो डिसेबिलिटी के आपके चालीस क्वेश्चन रहेंगे और जो पांच सब्जेक्ट मैंने आपको बताए इनमें हर सब्जेक्ट में तीस तीस क्वेश्चन रहेंगे। इन तीस तीस क्वेश्चन में से कोई से भी दो सब्जेक्ट आपको वहाँ पर सॉल्व करने हैं। तो अगर सौ क्वेश्चन हुए तो ये तीस का आधा कर लीजिए, यहाँ पर पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन सब्जेक्ट के रहेंगे और जो डिसेबिलिटी के रहेंगे वो बीस क्वेश्चन रहेंगे। तो कुछ भी हो सकता है दोस्तों, अगर सौ क्वेश्चन रहे तो उस हिसाब से आपको करना है, अगर दो सौ रहे तो उस हिसाब से आपको पेपर करना है। पेपर का जो टाइम रहेगा तीन घंटे का यहाँ पर रहेगा। तो सारी बातें मैंने आपको बता दी हैं एंट्रेंस एग्जाम के सिलेबस के बारे में। ये कुछ सैंपल दिए गए हैं कि किस तरीके के प्रथम खंड यानी पार्ट वन में कैसे क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पर रीजनिंग, मैथ के क्वेश्चन रहेंगे और जीके के क्वेश्चन रहेंगे। और दूसरे खंड में यहाँ पर आपसे जैसा कि मैंने आपको बताया चालीस परसेंट क्वेश्चन तो डिसेबिलिटी के रहेंगे, जिसमें टीचिंग एप्टीट्यूड, डिसेबिलिटी और टीचिंग मेथोडोलॉजी भी रहेगी। और उसके अलावा पांच सब्जेक्ट में से कोई भी दो टीचिंग सब्जेक्ट आपको वहाँ पर अटेम्प्ट करने पड़ेंगे।
तो ये है आपका सिलेबस। अब बात करते हैं कि आपकी काउंसलिंग कैसे होगी। काउंसलिंग जब होगी तो वो आपको पता लग जाएगा। अच्छा, फीस कितनी है यहाँ पर इस कोर्स की? पंद्रह हज़ार रुपये एक सेमेस्टर की फ़ीस है। टोटल यहाँ पर ढाई साल में पाँच सेमेस्टर रहने वाले हैं। पंद्रह हज़ार रुपये एक सेमेस्टर की फ़ीस है, जो कि आपको जब आप काउंसलिंग के लिए जाएंगे, एडमिशन के लिए जाएंगे, वहीं पर ऑनलाइन पहली बार जमा करनी पड़ेगी एक सेमेस्टर की फ़ीस। फ़ीस के अलावा काउंसलिंग की फ़ीस बता चु-, बता चुका हूँ। एस सी एस टी के लिए यहाँ पर सौ रुपये फ़ीस रखी गई है और जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये काउंसलिंग की फ़ीस रखी है। ये पंद्रह हज़ार रुपये से अलग फ़ीस है। यहाँ पर भी पाठ्यक्रम शुल्क लिखा है। अच्छा, पंद्रह हज़ार रुपये अभी यहाँ पर आपसे लिए जा रहे हैं, लेकिन इसमें बाद में चेंज किया जा सकता है। यहाँ पर लिखा है पंद्रह हज़ार रुपये प्रति सेमेस्टर फीस है जो विश्वविद्यालय द्वारा परिवर्तनीय होगी। फ्यूचर में हो सकता है कि इस फीस को बढ़ा दिया जाए। एडमिशन के टाइम पे पंद्रह हज़ार रुपये फीस है एक सेमेस्टर की। अगले सेमेस्टर आने तक अगर फीस बढ़ गई तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा है कि बदली जा सकती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात करते हैं अटेंडेंस की। जैसा कि मैंने आपको बोला था कि पाँच सेमेस्टर रहेंगे, पांचों सेमेस्टर में अगर आपकी फिजिकल अटेंडेंस होनी है तो यहाँ पर लिखा है कि प्रत्येक प्रश्न पत्र के परामर्श और संपर्क शिक्षण परामर्श कार्यक्रम में कम से कम 80% अटेंडेंस आपकी होनी चाहिए और जो भी आपकी वर्कशॉप होगी और इंटर्नशिप होगी उसमें कम से कम 90% उपस्थिति अगर आपकी रही तो ही आपको थ्योरी एग्जाम लिखने की अनुमति मिलेगी, अदरवाइज यहाँ पर नहीं मिलेगी। तो उत्तराखंड के निवासी तो इसको मैनेज कर लेंगे, लेकिन जो उत्तराखंड के बाहर से यहाँ पर एडमिशन लेने वाले हैं वो ये सारी बातें ध्यान में रखकर ही इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लें। इसके अलावा जितने भी दिव्यांग अभ्यर्थी यहाँ पर एडमिशन लेने वाले हैं उनके लिए जो भी गाइडलाइंस हैं वो यहाँ लिखी हैं कि स्क्राइब का इंतजाम किस तरीके से होगा, तो वो ये आसानी से यहाँ पर अच्छे से पढ़ सकते हैं और इनको फॉलो करेंगे तो ही उनको स्क्राइब की सुविधा यहाँ पर यूनिवर्सिटी द्वारा मिलेगी। और लास्ट में दोस्तों एनओसी का प्रारूप है। अगर आप किसी भी सरकारी या प्राइवेट संस्था में काम करते हैं तो वहाँ से आपको एनओसी लेकर आनी पड़ेगी अपने डिपार्टमेंट से कि आप इस यूनिवर्सिटी से एडमिशन लेना चाहते हैं और बीएड करने वाले हैं, तो वो आपको यहाँ पर यूनिवर्सिटी में जमा करनी पड़ेगी ओरिजिनल फॉर्म में। तो ये थी सारी बातें जो कि मैंने आपको बता दी हैं Uttarakhand Open University की स्पेशल बीएड के बारे में। अब बात करते हैं कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म किस तरीके से भरना है। तो दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए आपको Uttarakhand Open University की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना पड़ेगा, जिसका लिंक हम आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लिंक पर आने के बाद आपके सामने ये फर्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें सबसे पहले यहाँ पर आपको ये जो चेकबॉक्स दिया है इस पर टिक करना पड़ेगा और यहीं से आप प्रोस्पेक्टस भी डाउनलोड कर पाएंगे। हालांकि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने प्रोस्पेक्टस का लिंक डाल दिया है, वहां से आप डायरेक्ट पीडीएफ डाउनलोड करके प्रोस्पेक्टस पढ़ सकते हैं। और राइट हैंड साइड में डाउनलोड एप्लीकेशन का फॉर्म लिंक मिलेगा। इसका यूज़ आप तब कर पाएंगे जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भर लेंगे, उससे पहले इसका यूज़ आप नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर प्रोसीड करना पड़ेगा फॉर्म को भरने के लिए। अच्छा, बात करते हैं कि फॉर्म को भरने की लास्ट डेट क्या है। लास्ट डेट यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की सात अगस्त यहाँ पर नज़र आ रही है। आठ जुलाई से फॉर्म शुरू हो चुके हैं, लास्ट डेट यहाँ पर सात अगस्त रखी गई है। तो डेट को ध्यान में रखते हुए अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको समय से फॉर्म भरना पड़ेगा।
प्रोसीड पर क्लिक करते ही आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। बहुत ही आसान एप्लीकेशन फॉर्म है, केवल सिंगल ये पेज का एप्लीकेशन फॉर्म है, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें भरने के लिए। आपको बता देता हूँ भरना क्या क्या है इसमें। सबसे पहले आपको यहाँ पर सेशन सेलेक्ट करना है जो कि जुलाई 2024 ऑटोमेटिक यहाँ पर नजर आएगा। उसके बाद आपको अपना नाम फिल करना है। अगर आपका नाम तीन भागों में बटा हुआ है, फर्स्ट, मिडल और लास्ट, तो उसी तरीके से आपको भरना है। जैसे कि अमन कुमार वर्मा अगर आपका नाम है तो अमन कुमार वर्मा अलग अलग भरना पड़ेगा। और आपका फर्स्ट मान लीजिए अमन शर्मा नाम है तो फर्स्ट में अमन आ जाएगा, मिडल आपको खाली छोड़ देना है और लास्ट में शर्मा आपको लिखना है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर अपना नाम फिल करना है। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको इस कैलेंडर पर क्लिक करना है और यहाँ से अपनी डेट ऑफ बर्थ जो भी है उसको सिलेक्ट करके भर लेना है। इसके बाद फादर नेम, मदर्स नेम आपको भरना है। ध्यान रहे जो भी नाम आप भर रहे हैं माता पिता का वो आपके डॉक्यूमेंट से मैच होना चाहिए, खास तौर पर आपके आधार कार्ड या जो भी आईडी आप देने वाले हैं वो, और आपकी जो दसवीं क्लास की मार्कशीट होती है उससे ये मैच होना चाहिए स्पेलिंग को। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है। नेशनैलिटी यहाँ पर इंडियन आपको सिलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद जेंडर यहाँ पर मेल फीमेल ट्रांसजेंडर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, जनरल है, एस सी एस टी या फिर ओबीसी है या फिर ईडब्ल्यूएस है। तो एक बात मैं आपको बता चुका हूँ, अगर आप उत्तराखंड के मूल निवासी हैं तो ही आपको S C S T O B C या फिर ईडब्ल्यूएस होने का फायदा मिलेगा। अगर उत्तराखंड के बाहर के राज्य के हैं तो आप किसी भी कैटेगरी के हों, आपको जनरल ही यहाँ पर माना जाएगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि यहाँ पर अगले ही कॉलम में पूछा जा रहा है कि आप उत्तराखंड के डोमिसाइल हैं या नहीं। तो अगर आप नो करेंगे तो अगर आप एससी कैटेगरी से भी फॉर्म फिल करते हैं तो भी आपको जनरल यहाँ पर काउंट किया जाएगा। मैरिटल स्टेटस आपको बताना है, मैरिड अनमैरिड। इसके बाद तीन चीज़ें आपसे पूछी जा रही हैं, क्या आप पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं, येस और नो में आपको आंसर देना है। अगर आपका बच्चा दिव्यांग है तो आपको येस और नो में आंसर देना है। अगर आपके पास RCI का रजिस्ट्रेशन नंबर है, यानी आपने RCI से रिकॉग्नाइज कोई कोर्स कर रखा है और कोर्स करने के बाद जैसे कि आपको पता है कि RCI रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, तो वो नंबर आपके पास होना चाहिए। अगर वो है तो आपको येस करना है, अदरवाइज नो करना है। चॉइस वन यहाँ पर पूछी जा रही है कि कौन सी डिसेबिलिटी में आप बीएड स्पेशल करना चाहते हैं, तो दो चॉइस आपको मिलेंगी। चार यहाँ पर डिसेबिलिटी हैं, H I, V I, L D और एम आर। एच I का मतलब है hearing impairment, V I visual impairment, L D learning disability <coughs> sorry. और चौथी यहाँ पर जो डिसेबिलिटी है वो यहाँ पर इसका पुराना नाम लिखा है जिसका नाम है मेंटल रिटार्डेशन। वर्तमान समय में इसको आईडी बोलते हैं, यानी इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी। तो जो मानसिक दिव्यांगता होती है उसका ये रूप होता है। तो जो भी डिसेबिलिटी में आप करना चाहते हैं आपको चॉइस वन और चॉइस टू यहाँ पर सिलेक्ट करनी पड़ेगी। इसके बाद आपका जो पोस्टल एड्रेस है जिससे पत्र व्यवहार किया जाएगा यूनिवर्सिटी द्वारा, इस पर आपको अपना परमानेंट एड्रेस जो है वो यहाँ पर आपको भरना चाहिए। यहाँ पर आपको अपना एक्टिव ईमेल एड्रेस डालना है। इसके बाद एक्टिव मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना है। इसके बाद जो क्वालिफिकेशन है उसकी डिटेल आपको यहाँ पर भरनी होगी।
सबसे पहले आपको दसवीं क्लास की डिटेल डालनी है। यहाँ पर नेम ऑफ कोर्स में यहाँ पर आप क्लास टेंथ डाल सकते हैं, कौन सी यूनिवर्सिटी या बोर्ड से किया है वो डालना है। इसके बाद कौन से महीने और ईयर में पास किया है और कितने परसेंट आपके नंबर आए थे वो डालना है। इसके बाद बारहवीं क्लास की डिटेल डालनी है। बारहवीं क्लास के बाद बैचलर डिग्री यानी ग्रेजुएशन की डिटेल डालनी है। और अगर आपने मास्टर डिग्री कर रखी है तो यहाँ पर डिटेल डालनी है। अगर मास्टर डिग्री आपके पास नहीं है तो इसको ब्लैंक छोड़ देना है और केवल ग्रेजुएशन वाली डिटेल भर देनी है, क्योंकि मेन एलिजिबिलिटी यहाँ पर ग्रेजुएशन है या फिर मास्टर डिग्री है। तो जिस भी बेस पे आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो यहाँ पर आप डिटेल डालेंगे। अब एग्जामिनेशन की सिटी की बात करें तो यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया था प्रोस्पेक्टस में तो ज़्यादा शहर नज़र आ रहे थे, लेकिन फॉर्म के अंदर केवल दो ही शहर नज़र आ रहे हैं जहाँ पर आपका एग्जाम सेंटर पड़ सकता है। पहला है देहरादून, दूसरा है हल्द्वानी। तो इनमें से जो भी आपकी चॉइस रहेगी वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है एंट्रेंस एग्जाम के लिए। अब बात करते हैं यहाँ पर अगली चीज़ जो कि है आपकी इमेज। तो यहाँ पर आपको अपनी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जो कि रिसेंट होनी चाहिए वो यहाँ पर अपलोड कर देनी है। इसके बाद अपने रिसेंट सिग्नेचर अपलोड कर देने चाहिए बिल्कुल सही सही फॉर्म में। जेपीजी फाइल होनी चाहिए और आपको साइज जो रखना है इमेज का और सिग्नेचर का पाँच के बी से पैंतीस के बी के बीच में यहाँ पर रखना है। फीस की दोस्तों अगर बात करें, जैसे कि यहाँ पर प्रोस्पेक्टस में लिखा था कि जनरल और ओबीसी वालों के लिए यहाँ पंद्रह सौ रुपये फीस है और एससी एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर एक हज़ार रुपये फीस रखी गई है। मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जनरल और ओबीसी के लिए पंद्रह सौ रुपये फीस है एंट्रेंस एग्जाम की और ओबी एससी एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर एक हज़ार रुपये फीस है। लेकिन जब हम यहाँ पर फॉर्म को ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पर आप कैटेगरी देख सकते हैं मैंने क्या सिलेक्ट की है, शेड्यूल कास्ट और डोमिसाइल उत्तराखंड, येस मैंने किया है। तो एससी कैटेगरी के लिए यहाँ पर फीस जो नज़र आ रही है पंद्रह सौ रुपये नज़र आ रही है। तो ऐसा हो सकता है कि प्रोस्पेक्टस में यहाँ पर अपडेट अपडेशन ना किया गया हो, वहाँ पर एससी कैटेगरी के लिए अगर उत्तराखंड का मूल निवासी है तो एक हज़ार रुपये फीस लिखी है, लेकिन ऑनलाइन फॉर्म भरते समय यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये फीस नज़र आ रही है। अगर हम इसी को जनरल कैटेगरी में रिफ्रेश करते हैं तो उसके लिए फ़ीस देख लेते हैं कि कितनी फ़ीस यहाँ पर मांगी जाएगी। सबसे पहले यहाँ पर सेशन सेलेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर कैटेगरी अगर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ जनरल, चाहे वो उत्तराखंड का हो चाहे वो ना हो, मैं यहाँ पर उत्तराखंड का डोमिसाइल ही सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो उसकी फ़ीस हम यहाँ देखते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दो हज़ार रुपये फीस जनरल कैटेगरी के लिए आ रही है। यानी जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए दो हज़ार रुपये फीस हो सकती है जो कि यहाँ पर नज़र आ रही है, यानी है। और एससी एसटी कैटेगरी के लिए यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये फीस आ रही है। एक बार इसको और रिफ्रेश कर लेते हैं और ओबीसी कैटेगरी की फ़ीस भी एक बार देख लेते हैं। ओबीसी कैटेगरी अगर उत्तराखंड का मूल निवासी है तो ही उसको लाभ मिलेगा। तो इसकी फ़ीस एक बार देख लेते हैं कितनी यहाँ पर शो होती है। वेबसाइट में थोड़ी सी दिक्कत भी है तो फॉर्म भरते समय आपको इन बातों का ध्यान में रखना है।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ओबीसी कैटेगरी के लिए भी यहाँ पर दो हज़ार रुपये फीस रखी गई है, यानी जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए एंट्रेंस एग्जाम की फ़ीस दो हज़ार रुपये है और एससी एसटी के लिए यहाँ पर जो फीस रखी है वो पंद्रह सौ रुपये फीस रखी है। तो सारा फॉर्म भरने के बाद आपको यहाँ पर पेमेंट के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और डन एंड नेक्स्ट करने के बाद डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के माध्यम से पेमेंट करके भरे हुए फॉर्म का प्रिंट आपको निकाल लेना है। और जैसा कि मैंने आपको वीडियो में बताया था कि आपको भरा हुआ एप्लीकेशन फॉर्म फ़ीस स्लिप के साथ आपको यूनिवर्सिटी भेजना है, जैसा कि प्रोस्पेक्टस में लिखा था। तो ये पूरा प्रोसेस रहेगा आपका बीएड स्पेशल एजुकेशन के एंट्रेंस एग्जाम का Uttarakhand Open University से। तो दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है आपको पूरी जानकारी और पूरा प्रोसेस अच्छे समझ आ गया होगा। फिर भी अगर अगर आपके कोई डाउट रह गए हैं BEd special education Uttarakhand open university के बारे में तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके सभी कमेंट का सही से आंसर दे पाएँ और आपकी पूरी हेल्प कर पाएँ। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि सभी कैंडिडेट जो यहाँ पर डिस्टेंस मोड से बीएड स्पेशल एजुकेशन करना चाहते हैं उन तक ये वीडियो पहुँच सके और इसका ये फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों ऑल इंडिया में स्पेशल एजुकेशन और सभी प्रकार की टीचिंग वैकेंसी से जुड़ी ऑथेंटिक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ साथ हमारे चैनल की सभी वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।